नमस्कार सिल्क टीवी देख रहे हैं आप मेरा नाम विकास कुमार सिंग है और आज हमारे साथ प्रिती प्रियाजी हैं आज भागलपूर महोसब का अंतिम दिन था और ये आज मॉडलिंग परतियोगिता में ये वीनर वनी हुई है हम आपको बता दें प्रिती प्रियाजी भ वी क्या कुछ इनके मन में जीतने से पहले था और क्या कुछ आज जीतने के बाद महशूस कर रही है प्रिति प्रिया जी सबसे पहले तो स्वागत है आपको आज भागलपूर महसम में वीनर वनी है आपको ऐसा लगा था कि मैं यहाँ वीनर वनूंगी आज ऐसा कुछ या फिर जितने के बाद यानि यहाँ पर कि आज़ी आज आज़ा एक्शली अगरा एक्शली मेरा एम है कि मैं मोडलिंग चेतर में आगे बढ़ूं और मेरा एम है मिस वर्ल्ड का इसलिए मैंने यहाँ पर परफॉर्म की और इसके आगे मैं यानि हेजिटेशन दूर करने के लिए आज आज आपने ट्राय किया और यहाँ पर आज वी नर्वन गई तो फिर आगे का एम आपका है मिस उनिवर्स के लिए या मिस इंडिया के मिस वर्ल्ड के लिए आप अभी छात्रा हैं बाप ये पार्ट वन में आप पढ़ रही हैं और पिता जी आपके विजनेसमेन हैं और भागलपूर की धरती से हैं खासकर अभी के समय में हमारा जो समाज है समाज खासकर लड़कियों को मौडलिंग हो गया फिल्म दुनिया हो गया या तो फिर गायकी के छेतर में कहीना कहीं संकोचित है इस चीज को लेकर हमारा समाज तो आज आप सिल्क टीवी पर हैं आपको बहुत सारे लोग देख भी रहे हैं और आप विनर भी बनी हैं तो वैसे समाज के लोग जिनकी सोच ये रहती है लड़कियों के परती जो मौडलिंग के छेतर में जारी लड़कियों के परती सोच रखे हुए संकिरिन सोच है उनक के लिए कि लड़के हो या लड़कियां दोनों एक समान है और लड़कियां वो हर कुछ कर सकती हैं अपने जीवन में जो लड़के कर सकते हैं तो पैरेंस से मैं ये रिक्वेस्ट करूंगी कि अपने बेटियों को सपोर्ट करें और उन्हें हिम्मत दें आगे बढ़ने के अधिक करने के लिए और एक सवाल और होगा प्रिया जी आपसे प्रिती जी कि आज के समय में देखा जाए तो खैर मोडलिंग खैर खुबशूर्ति की चीज है लेकिन मोडलिंग एक छेतर में आप विनर बनी है लेकिन आपको बता दें कि इसमें जो है खुबशूर्ती इस समाज के परती आपका नजरिया क्या है तो आज यहां पर आप विनर बनी है तो क्या कुछ ऐसा पहले से आपकी तयारी थी कि नहीं हम इस चीज के लिए प्रिपेर्ड है या तो फिर ऐसा कुछ जो मतलब मेरा बच्पन से एम रहा है और मैं बच्पन से इसके बारे में सोस्ती थी बट पैरेंट्स से बात नहीं कर पाई कभी इस मैटर में और मतलब की एक साल पहले मैंने जब इंटर अपना कंप्लीट क तब मैंने अपने बापा को बताया ममा को बताया दीदी को बताया सबको बताया कि मेरा यह एम है और मैं यह करना चाहती हूं तो किसी ने कुछ नहीं बोला तो मुझे लगा कि साया तो उन्हें ऐसा लगता है कि मैं नहीं कर सकती हूं तो इसलिए मैंने यहां परफॉर्म कि चले प्रिया जी आप खुशनसीब हैं आपके पापा ने आपको सपोर्ट किया और मैं भी चाहता हूँ कि जो भी हमारी देशकी लाडली है बेटी है उनको उनके पेरेंट्स सपोर्ट करें वो जिस भी छेत्र में जाना चाहती हैं उनको वो सपोर्ट करें और बरहाल पिर्या जी आप खुश नसीब हैं आपके पापा ने आपको सपोर्ट करा और आज आप विनर भी बनी हैं और आज आप हमारे सिल्क टिवी के साथ हैं तो ऐसा कुछ जिंदगी से कुछ ऐसी जूड़ी बात हैं जो आप सभी लोगों के मतलब कि मैं जब क्लास जाती थी तो बहुत ही सिंपल में जाती थी और लड़किया बहुत ज्यादा मतलब की बंधन के जाती थी थोड़ा सा और मैं बहुत सिंपल में जाया करती थी क्लास और बहुत नॉर्मल लाइफ जीती थी तो क्लास की कुछ लड़कियों का कहना था क मैं बहनजी टाइप से रहती हूं तो उस टाइम जब वो मैंने सुना तो थोड़ा सा मेरे अंदर और एक यह जगा कि नहीं अब तो मैं करूंगी यह मेरा एम है और मुझे करना है और इन्हें दिखाना है कि मैं बहनजी नहीं हूँ बिल्कुल पिरिया जी हम आपको बता दें कि अच्छी सूरत को सवरने की जरूरत क्या है सादगी भी कयामत की आदा होती है वराल हमारे साथ पिरिया जी थी और यह आज यहां पर भागलपूर में मॉडलिंग परती होगी तो हमें वीनर वनी हुई है और मेरा नाम विकास कु पर देख रहे हैं अगर हमारा यह वीडियो आप फेस्बुक पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करें अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें कैमरा के पीछे सलमान अनबर मजूद है हमारा पिरिया जी से बाचीत आपको कैसा लगा नहीं लगा हा लगा आप हमारे कॉमेंट सेक्शन में जाकर हमें जरूर बताइएगा हमारा यह वीडियो देखने के लिए आपका शुक्रिया